Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello guys, welcome back. Technology के इस युग में अमेरिका, जापान और चीन ने अब Artificial intelligence की मदद से Robot बनाने लगे हैं, ताकि वे इन रोबोटों को अपने इंडस्ट्रीज, टेक्नोलॉजी और अदर फील्ड में इसका इस्तेमाल कर सके, ताकि वह कम समय में बेहतर और अच्छा करके ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप हो सके। इन्हीं सब बातों से लेकर अन्य देशों ने भी अपना ध्यान Robot बनाने की तरफ कर लिया है। तो वहीं अब India ने भी अपना पहला Robot बना लिया है। India का पहला robot A set training and research institute में Dewakar Vaish के द्वारा बनाया गया था। Dewakar Vaish ने इस Robot को डिजाइनिंग और प्रोग्रामिंग किया। इस Robot को 2014 के लास्ट महीने दिसंबर में बनाया गया था और इसे मुंबई के IIT-Bombay Techfest में फर्स्ट टाइम इसे डेब्यू कराया गया है और इस तरह ये India का पहला Robot बना। इस Robot का बाहरी बॉडी 3D printed से बनाया गया है, तो इसलिए इस Robot को India का पहला 3D printed robot भी कहा जाता है। और इस Robot को मानव का नाम दिया गया है, यानी इस Robot का नाम मानव है। और इस मानव Robot की लंबाई दो फीट है और इसका वजन दो किलोग्राम के बराबर का है। अब हम बात करते हैं इस मानव Robot के फीचर के बारे में। तो इस मानव Robot में अलग-अलग टाइप के सेंसर और प्रोसेसिंग लगे हैं, ताकि वह अपने आसपास के इन्वायरमेंट को समझ सके और उसके मुताबिक वह डाटा को एनालाइज करके हमारे कमांड को वह फॉलो कर सके। और ये मानव Robot कुछ ऐसे भी एक्टिविटी करते हैं जो हम लोग करते हैं, जैसे वॉकिंग एंड डांसिंग। और ये कुछ अन्य एक्टिविटीज़ भी करते हैं जब हम इसे कुछ कमांड देते हैं, ये कमांड के मुताबिक उस एक्टिविटी को करते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि हम गूगल असिस्टेंट या एलेक्सा पे कमांड देते हैं तो उस कमांड का रिप्लाई देता है। यह मानव Robot भी इसी तरह काम करता है। ये हमसे कमांड मांगते हैं हम और उस कमांड के मुताबिक वो अपने एक्टिविटीज़ करते हैं और अपना रिप्लाई देते हैं। और इस मानव Robot की एक और ख़ास बात यह है कि इसका सर 21 डिग्री तक घूम सकता है, जिससे वह अपने 21 डिग्री तक के अपने आसपास की इन्वायरमेंट को देख सकता है और ये उसको एनालाइज कर सकता है। और इस Robot में रिचार्जेबल बैटरी है, जिससे हम इसे टाइम टू टाइम रिचार्ज करके फिर से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे चला सकते हैं। इनके अलावा इस Robot को हम वाईफाई और ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं और इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं।
और इस रोबोट में कुछ ऐसे भी फीचर है जिसे ये ह्यूमन नेचर के द्वारा दर्शाया जाता है। ये ह्यूमन नेचर के द्वारा कुछ करने का कोशिश करता है। और इस तरह ये हमारा India का पहला रोबोट है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स पर लिखें।